हलो एब्रीवान एक और नए वीडियो में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं फर्स्ट राउंड के सीट अलॉटमेंट के बारे में कि कव आएगा कितने टाइम तक आएगा कैसे देखना है और कुछ इंपोर्टेंट जी जिनका आपको धिहान रखना है तो यह वीडिय और भी जो भी प्रॉसेसे से बो भी बता हूंगा और वीडियो को भी लाइक कर लेना तो चलो देखते आगे अब इसमें आता फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट डेट जैसा कि आपने काउंसलिंग राउचर देखा तो उसमें नहीं देखा तो उसमें लिखा हुआ ह आपका 19 डिसेंबर 5 पी एम ऑनवार्स वाला पांच वज़े तक आपका आज आना चाहिए बट हम उम्मीद करेंगे कि आज ICR कर दे क्योंकि अब तो आप भी परिच्चित हो गए होंगे आइसी आर से अच्छे से नहीं दो कि कितना आपका टाइम पर काम आईसी आर गरता जैसे कि मैं लास्ट टू येर से देखता आ रहा हूं तो टाइम पर नहीं निकलता बट एक्सपेक्ट हम कर सकते है एक टेंटिटिव डेट है जो आईसी ने दिया है उम्मीद करेंगे कि आज निकाल दे तो आपको फाइब पीएम तक बेट करना कि उससे पहले तो निकाले रहने क्योंकि जो टाइम दिया उसी पर उसी के बाद ही कर सकता या उसी टाइम पर ठीक है न आसा करूंगा कि आप सबका अच्छा रिजल्ट आए आपको फर्स राउंड में अच्छा सी प्रफिट अलोट हो जाए और आपको अच्छा नहीं अलोट होता तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना है उसके लिए प्रोसेस अप्ग्रेडेशन अगर आपको कोई दूसरा कॉलेज अलोट होता है फिर भी टेंशन ने लाए फोर राउंड बाकी है लास्ट आउं तक मेरे से मिस्टेक हुआ था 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 थोड़ा सा मेरा भी डेस्टिनी ने साथ दिया था देखो और हां जिनको भी कट आउफ जाना है कितना जाएगा कितना नहीं तो यह टेलिग्राम चैनल जोइन जरूर कर लें यहां पर अपना रिभीव भी देना जिससे कि और लोगों को आपको भी आइडिया हो जाए फर्स्ट आउंड के बाद में आपको एक ऐसा गूगल फॉम करेट कर दूगा नहीं तो कुछ न कुछ ऐसा कर दूगा जैसे कि आपको कट आइडिया पर मिल जाएगा आपको वीडियो के थुरूबी में आपको बता दूँगा जिससे कि आप करना जैसे icr exam.net जिस पर आपका counseling हुआ था पता है न आपको पता होगा जिस पर आपना application login और password का जो option था तो अपना just application login आपका जो भी था 2210100 उसके बाद में जो भी आपका 5 डिजिट था वो सब पुट करके और अपना password से login करना है just जैसी आप login करते हो तो उसके बाद मे जैसे उसमें लेखा होगा 1,2,3,4 rounds ठीक है तो first round के आगे लिखा होगा first round अगर आपको first round जैसे IRI allotted, IRI BSc agriculture allotted in that university, जो भी university, onticulture allotted in that university, फिस्टरी is allotted in that university, तो उसमें सोगा, ठीक है अगर आपको को other course मिलता है तो यह चीजों को ध्यान रखना, आप उस course को नहीं चाहते ह अपग्रेड करना, अच्छा course लेना, यह मत सोचना नहीं, यह मिल गया बहुत है, इस cut-off पे तो बाद में कोई मिलेगा नहीं, बाद में अपग्रेड के बाद यह तुम्हारे पास रहेगा, यह चीजों को को ही नहीं बताता है, बहुत लोग इसी को mistake करके ले ले लेते हैं कि first on में को यहीं मिल गया, बस अच्छा course भी आपको मिल सकता है, आप आगे के लिए जाना, ठीक है न, और एक चीज, जो मेरा important message है, बाई, documents आपको upload करना होता है, जैसे कि आपका documents आपका 19 को दे देता है, तो 23 तक आपका end of the documents, verification का date है, तो 23 आपका last है, उससे पहले अपन इसना date था, 5 PM तक, ठीक है न, मेरे साथ ऐसा वहा था कि में को नहीं पता था, मेरे mail आया, तो by mistake मैंने mail को, कि मुझे ICR में ऐसा आना रही था, बट एक होता है, तो दो गंटे कंदर में को सब कुछ करना पड़ा था, तो इसलिए बोलना कि आप थोड़ा सा careful रहना, और documents को टाइम पर अप्लोड कर दिना, और कैसे अप्लोड करना बोबी मैं आपको बता दूँगा, किस format में अप्लोड करना बोबी मैं आपको बता दूँगा, तो उसके लिए, चैनल पर बने रहना, और वीडियो को भी लाइक कर दिना, इस वीडियो में इतना ही, और हाँ, नेक्स्ट भी वीडियो आपको आने वाला है, जभी आपको अलोट होगा तो मैं आपको इंफर्म कर दूँगा, तेलीग्राम पे भी और यूट्यूब पे भी, तो थेंक्यू,